दोस्तों कभी कवार कैमेरे में कुछ ऐसी घटनाएं रिकोर्ड हो जाती हैं जो दिमाग को सुन कर देती हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको जिन घटनाओं के बारे में बताने वाला हूँ अगर मैं आपको इन घटनाओं का वीडियो ना दिखाते हुए सिर्फ बोल कर इनके बारे में बताऊं तो आप मुझको पागल कहने लगोगे क्योंकि ये घटनाएं हैं ही इतनी रेयर जो कभी कवार कैमरे में रिकोर्ड होती हैं तो दोस्तो इस इंटरेस्टिंग वीडियो को आप एंड तक देखो क्योंकि वीडियो का लाश्ट आते आते आपका दिमाग घूमने वाला है और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो अच्छी बात है पर अगर नहीं किया है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस पास वाली बेल आइकन पर टैप करके ओल के उप्शन को जरूर से गई दर असल हुआ कुछ हैसा कि जब ये लोग कबरिस्तान में टेहल रहे थे तब इनको एक खाली पड़ी कबर से कुछ हल चल होने की आर्ट सुनाई दी तब इन्होंने आवाज लगाई कि कौन है वहां लेकिन कोई भी जवाब नहीं आया फिर जब ये लोग उस खाली पड़ी कबर के पास गए तब इनको उस कबर के अंदर एक अजीब सा आदमी बैठा दिखाई दिया जिसको देखकर इन लोगों के तोते उड़ गए ये लोग उस अजीब से दिखने वाले आदमी से बार बार पूँचते हैं कि कौन हो तुम पर वो आदमी बिना कुछ बोले बस कैमरे के तरफ घूरे जा रहा था तब ये लोग डर के मारे उस कबर से दूर हो जाते हैं फिर कुछ मिनट वाद वो अजीब गरी व्यक्ती उस कबर से बाहर आ जाता है और चुप चाप बिना बोले वहां से चला जाता है आखे कौन था ये व्यक्ती जो इतनी रात को इस डरावने कबरुस्तान में इस तरह से उस कबर के अंदर बैठा था क्या ये कोई मुर्दा खोर तो नहीं था आपको क्या लगता है दोस्तो दोस्तो कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जो हमेशा के लिए मिश्टरी बन जाती है ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इस वीडियो को इस पेन में रहने वाली एक लड़की ने रिकोर्ट किया थी कि आखिर ये चेहरे इस मिरर पर कैसे आए वीडियो में साफ साब देखा जा सकता है कि दो अजीब से चेहरे मिरर पर बने हुए दिखाई दे रहे हैं इस वीडियो में ये लड़की कह रही है कि मैंने इन चेहरों को साफ करने की बहुत कोशिश की पर तब भी ये साफ नहीं हुए शुरू में इस लड़की को लगा कि इसके घर के ही किसी व्यक्ती ने इसके साथ मजाक किया है पर घर के सभी सदस से वहां आ गए और सबने मना कर दिया कि ऐसा मजाक किसी ने नहीं किया दोस्तो सच में कुछ घटनाएं ऐसी होती है जिनके पीछे कौन है ये पता ही नहीं चल पाता दोस्तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये वीडियो दिसंबर 2019 को बाइक पर जा रहे कुछ लड़कों ने रिकोर्ट किया तो हुआ कुछ ऐसा कि कुछ लड़के रात के एक बज़े कहीं शादी अटेंड करके आ रहे थे तबी उन्होंने देखा कि सून सान रोट पर रात के एक बज़े एक अकेली लड़की कहीं पर जा रही है तब ये लड़के अपनी बाइक को उस लड़की के पास ले जाते हैं और उससे पूंचते हैं कि इतनी रात को तुम कहां जा रही हो जब ये लड़के इस से कुछ पूंच रहे थे तब ये लड़की अजीव अजीव इशारे करने लगती है जिसको देखकर ये लड़के भी डड़ जाते हैं दोस्तो आखिर कौन हो सकती है ये लड़की जो इतनी रात को अकेले कहीं जा रही थी ये वीडियो सच में हैरान करने वाली है दोस्तो समुदर के किनारे समुदरी जीवों की डेड बोडी और कंकाल का मिलना कोई नई बात नहीं है लेकिन अगर आपको किसी ऐसे जीव का कंकाल देखने को मिले जो इस दुनिया में होता ही नहीं है तब आप क्या कहोगे ये जब वीडियो आप देख रहे हैं इस वीडियो को रिकोर्ट कर रहा वेक्तिया समुदर किनारे घूमने आया था पर तबी घूमते समय उसने पानी के अंदर एक अजीव से जीव का कंकाल तेड़ता हुआ देखा जिसको देखकर ये समझ ही नहीं पाया कि ये किस जीव का कंकाल है और दोस्तो आप भी इसको देखकर नहीं समझ पाओगे कि ये किस जीव का कंकाल है फिर जब इस वेक्तिने इस कंकाल को उठा कर देखा तब ये हैनान रह गया क्योंकि इसका आदा शरीन मचली जैसा था और उपर का हिस्सा इनसानी कंकाल जैसा दिखाई दे रहा था इस कंकाल को देखकर ऐसा लग रहा है मानो जैसे इस दुनिया में ऐसा कोई जीव होता ही नहीं है दोस्तो ऐसी वीडियो देखकर हमको जल परी के अस्तितव पर यकीन होने लगता है जो सिर्फ हम कहानियों में सुनते थे दोस्तो आपको क्या लगता है कि ये कंकाल किस जीव का होगा दोस्तो अक्सर देखा गया है कि रहसे में घटनाएं सुनसान कबिस्तान या खाली पड़े घरों में ही देखने को मिलती हैं पर क्या कभी कोई सोच सकता है कि किर्किट के मैदान में जहां हजारों लोग होते हैं वहां कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो सबके होश उड़ा देगा अभी हाल ही में कुछ महीनों पहले जिमबावे और बंगलादेश की टीम के बीच दूसरे टी-20 मैच के दोरान पिछ पर कुछ ऐसा हुआ जिसने सबके होश उड़ा दिये दरसल हुआ कुछ ऐसा कि जब बंगलादेश के एक बैटमैन बैटिंग कर रहे थे तभी उनके पीछे लगे स्टम्प में से एक स्टम्प अपने आप पीछे खिसक जाता है और उस पर लगी गिल्ली अपने आप गिर जाती है जबकि आप किलियरली देख सकते हैं कि बैट स्टम्प से काफी दूर था और बोलर ने अभी बोल भी नहीं कराई थी अब किर्केट में यूज होने वाले स्टम्प काफी मजबूती से लगाए जाते हैं पर सोचने वाली बात ये है कि ये स्टम्प बिना किसी ओबजेक्ट के टच हुए अपने आप पीछे कैसे हटा इस नजारे को देखकर कमेंटरी कर रहे व्यक्ति का भी दिमाग घूम गया और एमपायर भी अपना सर खुजाने लगा कि इसको आउट कहा जाए या नोट आउट लेकिन काफी बार रिपले देखने के बावजूद भी ये पता नहीं चल पाया कि आखिर ये स्टम्प पीछे कैसे हटा अब कुछ लोग का ये भी कहना था कि ये स्टम्प बैट की हवा से पीछे हटा लेकिन सोचने वाली बात है कि इतने हाई लेवल मैच के स्टम्प इतनी लापरवाही से तो नहीं लगाए जाएंगे कि वो हवा से हिल जाएं दोस्तो आपको इस वीडियो के बारे में क्या लगता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तो कुछ लोगों को स्टंट करने का काफी शोक चड़ा होता है पर कभी कबार स्टंट करना काफी भारी पड़ जाता है यह जब वीडियो आप देख रहे हैं, इस वीडियो में दिख रहे हैं इन लोगोंने इस लेक पर जमी बर्फ की चादर में दो होल किए और यह जो वियक्ती बिना कपड़ों के बैठा है दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद आप शायद ही अपने बच्चों को रात के समय प्लेगराउंड में ले जाना चाहोगे रेडिट पर अपलोड हुए इस वीडियो में कुछ ऐसा रिकोड हुआ जिसने सब के रोंग टे खड़े कर दिये ये वीडियो तब रिकोड किया गया जब वीडियो रिकोड कर रहे व्यक्ति की लड़की स्लाइड से फिसल रही थी वीडियो में देखा जा सकता है कि जब ये बच्ची स्लाइड से फिसलती है तब इसके पीछे एक अजीब सा बच्चा दिखाई देता है जिसका चहरा सफेद और उसकी आँखें काली थी वीडियो रिकोर्ड कर रहे व्यक्ति का भी कहना था कि इसको इस बात का तब पता चला जब उसने घर आकर वो वीडियो दोबारा देखी सच में दोस्तों ये दुनिया बहुती रहसे में है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरू कर देना